दोस्तों, Realme अपना न्यू स्मार्टफोन, Realme GT7 Pro को ओफिसली लॉंच करने के लिए तयार है और लॉंचिंग से पहले इस फोन का सारा डेटेल्स बाहर निकल के आ गिया है इस वीडियो में बात करेंगे कि फोन के बॉक्स में क्या क्या चिये रहेगा फोन डीजान और बिल क्यालिटी में कैसा होगा और इस फोन में क्या क्या चिये मिलेगा सारा कनफर्म डेटेल्स आपको बताएंगे जो लीक होके आया है और बताएंगे कि ये फोन कितने प्राइस पे लॉंच होगा तो चलिए इस वीडियो को सुरू करते हैं और सब कुछ बताते हैं आपको पूरे डेटेल्स में दोस्तों फोन का बोक्स कुछ इस तरीके का होगा जिसा कि आपको दिख रहा होगा फोन के बोक्स में कुछ कागजात रहेगा उसी में सिम निकालने वाला पीन भी रहेगा और एक बेक केस रहेगा जिसका क्वालिटी बढ़िया होगा फिर रियल में GT7 Pro स्मार्टफोन रहेगा और एक 120 वाट का एरेप्टर रहेगा और एक टाइप-C केबल रहेगा फोन के बोक्स में यही सब चीजें रहने वाला है अब चलिए बात करते हैं फोन के design और build quality गा तो देखिए फोन बेक साइड से कुछी इस तरीके का होगा जिससा कि आपको दिख रहा होगा फोन बेक साइड से बढ़िया होने वाला है फोन के बेक साइड पे glass का बेक रहेगा frame metal का होगा और इसमें square cutout में triple camera का setup होगा और एक flash light मिलेगा और phone in hand फिल में बहुत अच्छा होगा जब आप phone को हाथ मिलेंगे तो आपको बहुत अच्छा feel देगा वहीं front side पे quad curve display मिलेगा जो की center पंचोर बला होगा जहां side का business और चीन बहुत जादा कम रहेगा phone front side से भी बढ़िया होगा कुल मिलाकर के देखेगा तो phone design और build quality में बहुत अच्छा phone होने वाला है और leaks में कहा जादा के phone के back side और front side पे corning gorilla glass का protection मिले वाला है अब corning gorilla glass में कौन सा protection होगा ये भी clear नहीं हुआ है डिस्प्ले का बात करें और इसका HBM mod 2000 nits तक का रहेगा और ये LTPO display होगा इसमें refresh rate variable रहेगा और इसमें HDR10 plus Adobe Vision का भी support मिलने वाला है देखे फोन डिस्प्ले में बहुत अच्छा होने वाला है और जब आप फोन को चलाएंगे तो फोन चलाने में आपको बहुत ज़्यादा बढ़िया लगेगा फोन scrolling में, browsing में, open, close में ये सब में बहुत ज़्यादा fast होगा और फोन वीडियो viewing experience में भी बहुत बढ़िया होगा जब आप इसमें कोई भी high quality का वीडियो प्ले करेंगे या कोई 4K वीडियो प्ले करेंगे या कोई HDR वीडियो प्ले करेंगे या कोई high resolution वाला movie देखेंगे तो आपको viewing experience बहुत अच्छा मिलेगा डिस्प्ले में फोन आपको satisfied करने वाला है प्रोसेसर का बात करें तो इस फोन में snapdragon 8 elite प्रोसेसर मिलेगा जो की 3 nanometer fabrication पे बना होगा तो battery efficient भी होगा और बहुत ज़्यादा powerful होगा और ये फोन anti-2 score में 3 million से ज़्यादा का score कर ले रहा है तो इससे देखिए clear ray के फोन performance में बहुत अच्छा होने वाला है जब आप इस फोन में gaming करेंगे high setting पे भी तो gaming आप बहुत अच्छे से कर पाएंगे और ये फोन एक gaming करने वाले user के लिए बहुत अच्छा होगा खास करके जो लोग bjmi ज़्यादा खेलते हैं उनके लिए तो खेर कमाल को होने वाला है और जो लोग phone में editing करते हैं heavy use करते हैं उन लोगों के लिए भी ये phone based होगा और ये phone एक normal user के लिए और बढ़िया होगा आप इस phone को long term के लिए लेना चाहें तो उस मामले में भी ये phone based रहेगा वहीं इस phone के storage और RAM टाइप का बात करें तो इसमें LPDDR5X RAM और UFS 4.0 storage टाइप ही मिलेगा और जब आप इस phone में कोई भी एप को open करेंगे close करेंगे या एक एप से दुसरी एप स्विच करेंगे या background में को application को run कराएंगे या को application को phone में install करेंगे या कोई बड़े file को एक जगर से दुसरी जगा move करेंगे या copy करेंगे तो ये सब चीजे बहुत ज़्यादा fast होगा phone, story और RAM टाइप में भी top class का होगा camera का बात करें तो इस phone के rear side पे triple camera का setup होगा जहांकि main camera 50 में आप इक्सल का मिलेगा और OIS इसमें भी रहेगा और 8 Megapixel का अल्टरवाइट केमरा होगा selfie में 32 में आप इक्सल का selfie camera होगा देखिए phone का camera setup भी बढ़िया रहेगा और जब आप इस phone के camera से कोई photo की लिकरेंगे वीडियो रिकोड करेंगे तो quality बहुत अच्छा निकल के देगा कलरोग को भी अच्छा से balance रखेगा detailing को भी maintain करेगा dynamic range में भी बढ़िया होगा portrait shots भी बहुत अच्छा निकल के देगा zooming में भी बढ़िया होगा selfie photo भी अच्छा हैगा video recording में भी बेश्ट रहेगा और जो लोग realme का एक अच्छा camera वला phone का तलास कर रहे हैं उनके लिए ये phone बहुत अच्छा हो सकता है battery का बात करें तो इस phone में 6500 mAh का battery मिलेगा जहां 120 watt का fast charge का support भी रहेगा तो phone battery में भी based होगा और fast charge के support में भी बहुत अच्छा होगा और इसमें dual stereo speaker भी मिलेगा तो phone multimedia experience में भी बहुत बढ़िया होगा IP rating का बात करें तो इस phone में IP69 का rating भी रहेगा तो phone IP rating में भी based होगा और phone bodies और dust को बहुत अच्छे से जलने वाला है और दोस्तों ये phone out of the box Android 15 के साथ आएगा और ये realme UI 6.0 पे run करेगा और ये phone जब Indian market में आएगा तो इसमें 4 साल का major update और 5 साल का security update मिलने वाला है दोस्तों ये ही सब पूरा details था ये realme GT7 Pro से related जो कि इस वीडियो में आपको बताए हैं ये ही सब details के साथ ये phone पहले चायना में लोंच होगा ये phone चायना में 4 November को लोंच होने वाला है उसके बाद ये phone इंडियन market में 15 November के आसपास लोंच होने वाला है वहीं इस phone के price का बात करें तो दोस्तों ये phone इंडियन market में 55,000 के price पे लोंच होने वाला है leaks में कहा जा रहा है कि इस phone के base variant का price 55,000 का असपास ही रहेगा तो इस phone को लेके आप serious ने इस phone को लेना चाहते हैं तो आप minimum 55,000 का target लेके चलिए वह इसे दोस्तों इस वीडियो में इतना ही जो update आया था Realme GT7 Pro से related वो सारा details आपको बता दिये विसे thank you so much for watching this video